Welcome, good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. So let start the video. बच्चों, जैसा कि जानते हैं आज का क्लास बहुत ही ज़बरदस्त क्लास है। आप देखेंगे, आप देख रहे हैं स्क्रीन पर क्लास सिक्स एक्सरसाइज 2.4 का आज हम सॉल्यूशन करेंगे। और आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन अगर आएगा तो इसी तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि McQ क्वेश्चन जो देख रहे हैं किस तरह से बनाया जाता है, तो इसी के बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं बच्चों, आपके स्क्रीन पर नंबर कौन सा देख रहे हैं। एक नंबर में आपका है सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है। तो आपके पास ऑप्शन क्या रहेगा, A number, B number, C number और डी नंबर। तो इस चारों में से आपको चुनना है कि एक नंबर का जो क्वेश्चन का है सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है, इसका आंसर क्या होगा। आप जान रहे हैं कि प्राकृतिक संख्या जो होता है आपका क्या होता है, एक से शुरू होता है, एक दो तीन चार से बढ़ते रहता है, इसको कहता है नेचुरल नंबर, जिसको प्राकृतिक संख्या भी कहा जाता है। और उसके बाद पूर्ण संख्या जो आप जान रहे हैं, पूर्ण संख्या कहाँ से शुरू होता है, पूर्ण संख्या आपका जीरो से शुरू होता है, जीरो वन टू थ्री, ये आपका क्या हो गया, पूर्ण संख्या है। तो आपको कह रहा है कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है, तो आंसर क्या होगा। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है कि आपका आंसर कौन सा होगा। आपका आंसर बी नंबर होगा और यही आपको चुनना था, क्योंकि प्राकृतिक संख्या आपका एक से शुरू होता है और पूर्ण संख्या जीरो से शुरू होता है। इस चीज़ को आपको जानना चाहिए। तो आप देख रहे हैं दो नंबर का क्वेश्चन क्या है कि सबसे छोटी पूर्ण संख्या क्या है। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या आपका क्या है, तो पूर्ण संख्या आपका शुरू कहाँ से होता है, जीरो से होता है। जैसे होता है जीरो वन टू थ्री, तो इसमें से देखिए सबसे छोटी क्या है, तो जीरो आपका है। तो आंसर क्या होगा आपका, ये जीरो आपका आंसर होगा। यही इसमें कहा जा रहा है। बच्चों <coughs> ध्यान देंगे, इस तरह से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। अब क्वेश्चन देख रहे हैं, तीन नंबर आपके पास है 117 गुना जीरो। तो 117 रहे चाहे 118 रहे चाहे 119 रहे चाहे कोई भी अंक रहे, और यदि उसमें गुना जीरो से कर दिया जाता है उसका हल क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो आप बताएं आंसर क्या होगा, तो आपका सी नंबर आंसर होगा। यही इसमें कहा जा रहा था। यानी किसी भी संख्या से, मान लिया आपके पास संख्या है नौ आठ सात इतना है, और इसको जीरो से यदि गुना करेंगे तो ये सबको कर देता है, ये जीरो आपका हो जाता है। इस तरह से क्वेश्चन को बनाया जाता है। आइए देखते हैं चार नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है।
अब देख रहे हैं यहाँ आपका है आठ में भाग देना है जीरो से, तो इसको भाग कैसे लगाएंगे, बात को समझिएगा। यहाँ आठ है तो आठ आपको अंदर लिखना होगा और जीरो आपको बाहर लिखना होगा, और आपको क्या कह रहा है, आपको भाग देना है। तो इसको आप भाग कैसे लिखेंगे, भाग कैसे देंगे, बात को समझिएगा। तो आपको यदि आप जीरो से इसको देते हैं तो जीरो से करेंगे तो कितना होगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ देखिए क्या हो गया, आठ हो गया। अगर आप यहाँ आप आठ से भाग देते हैं, ये देखिए अगर आप इसको आठ से भाग देते हैं तो जीरो और आठ गुना करेंगे फिर भी आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और आपका क्या पास बचता है, ये आपका शेष आठ। बच्चों आपने देखा इसको कि यदि जीरो लगाते हैं तो क्या होता है और आठ लगाते हैं तो क्या होता है, तो आपका रिमाइंडर बच जाता है ना, इसलिए इनका आंसर क्या होगा, ये परिभाषित नहीं है, यानी ये भाग डिविजिबल नहीं है, ये आपका नहीं कटेगा, ये आपका रिमाइंडर बच जाता है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, परिभाषित नहीं है। ये क्वेश्चन आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप वी वी आई इसमें कर लें। ये आपको एक दो तीन चार क्वेश्चन को बताइए। आइए देखते हैं पांचवा क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपके पास पाँच नंबर क्वेश्चन क्या है कि जीरो है और भाग आपको सात से देना है, तो इसको कैसे भाग देंगे। आपके पास एक दो तीन चार आंसर है, इसमें से सही आंसर को चुनना है और आपको एग्जाम में लिखना है। तो इसको कैसे चुनेंगे, तो आप भाग लगा के देखिए क्या आपका होगा। देख रहे हैं आपको यहाँ आप देख रहे हैं जीरो से भाग नहीं लगेगा आपका, आपको जीरो आपको क्या करना है, जीरो को अंदर लिखना है और सात से भाग देना है। तो इसको यहाँ सात है और किसी संख्या जीरो से भाग देते हैं उसका मान क्या हो जाता है, जीरो कट जाता है, इसलिए आपका आंसर क्या होगा, ये आपका जीरो होगा। इस तरह से इसको समझा जाना चाहिए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है आपके पास। यहाँ पर क्वेश्चन आपको देख रहे हैं 625 गुना एक, तो यहाँ क्या लिखा जाएगा, ये आपका ऑप्शन एक है, जीरो है, 625 है और परिभाषित नहीं है। तो ये चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को चुन के आपको यहाँ पर लिखना है। तो क्या लिखेंगे, 625 गुना एक है तो यहाँ लिखेंगे 625 ही लिखा जाएगा, क्योंकि एक है इसलिए इसको गुना करने के बाद उतना ही अंक आता है, इसलिए आंसर आपका 625 ही होगा। आइए सात नंबर क्वेश्चन को देखते हैं क्या लिखा है, इनमें से कौन योज्य तत्समक है। तो कौन सा योज्य तत्समक है, एक भी तो नहीं है, जीरो है, फोर नहीं है, ये परिभाषित नहीं है, इसलिए आपका आंसर क्या होगा, आपका बी नंबर होगा, इसका आंसर जीरो होगा। अब यह आठ नंबर का आता है, इनमें से कौन गुणात्मक तत्समक है, यानी गुना का क्रम कौन सा है, आप बताएंगे। तो बी तो जीरो नहीं होता है, एक तो होता है, लेकिन ये सी नंबर क्या कर रहा है, ए एवं बी, ए ए अगर होता है तो बी भी होता है क्या, नहीं, नहीं होता है। और इनमें से कहता है कोई नहीं, कोई नहीं तो ये तो होगा ही नहीं। यहाँ आपका एक जो है ये आपका क्या है, ये गुणात्मक तत्समक है, इसी को कहा जाता है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देख रहे हैं बच्चों आपके पास क्वेश्चन कौन सा है, नौ नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं। इनमें कौन गुणन का क्रम विनिमय नियम को दर्शाता है। आपके पास ऑप्शन ए नंबर है, ये बी नंबर है और ये सी नंबर है और ये डी नंबर है। आप बताइए क्वेश्चन को समझिए, गुणन का क्रम विनिमय नियम यानी गुणन का क्रम विनिमय नियम। तो देखिए ये आपका सी नंबर जो है ये जोड़ है, तो ये तो आपका नहीं होगा। इनमें कहता परिभाषित है, इसको आगे देखा जाए। ये कहता चार अठे बत्तीस, ये तो बना दिया, ये तो नहीं होगा। अब बच गया ये दो ऑप्शन, तो दो ऑप्शन में देखना है गुणन का क्रम को विनिमय कर दिया, बदल दिया। यहाँ चार गुना आठ है, यहाँ क्या है आठ गुना चार है, तो ये आपका ऑलरेडी आंसर सही हो जाएगा, क्योंकि ये गुणन का जो क्रम है इसको बदल दिया है, विनिमय कर दिया, ये आपका आंसर होगा, ये आपका आंसर नहीं होगा। आइए दस नंबर को देखते हैं। एक सौ सत्तर गुना चार जोड़ एक सौ सत्तर गुना छः का मान होगा। अब बताइए इसमें से देखिए इसमें मान आपका कौन सा होगा, A number, B number, C number और डी नंबर है। आप कैसे बनाएंगे, इसको गुना कर लीजिए, कितना होगा सत्रह छः के अड़सठ, छः सौ अस्सी आपका हो गया। इसको गुना करेंगे सत्रह छक दियोत्तर से कितना हो जाएगा एक सौ दो। इसमें से इसको गुना करके देख लीजिए आप, आप कहेंगे गुना कैसे होगा, तो आपको गुना करके भी दिखा देते हैं। देखिए एक सौ सत्तर गुना चार है, यहाँ लिखिए एक सौ सत्तर गुना चार, तो गुना करेंगे जीरो का जीरो हो गया, सत्तों का अट्ठाईस का आठ बच गया दो, चार एक का चार और दो कितना हो गया छः दो, यानी छः सौ अस्सी आ गया है कि नहीं। उसके बाद देखते हैं ये आपका एक सौ सत्तर गुना छः करते हैं, एक सौ सत्तर गुना छः करेंगे तो क्या करेंगे, जीरो से गुना होगा जीरो हो जाएगा, सात छः बयालीस का दो हो जाएगा, बच गया चार, छः एक छः और चार कितना हो गया आपका दस हो गया। अब आप बताइए आपके पास छः सौ अस्सी है तो यहाँ लिखेंगे छः सौ अस्सी जोड़ आपका दस बीस एक हज़ार बीस है तो यहाँ एक हज़ार बीस लिखेंगे। अब आप जोड़ के देखिए कि आपके पास कोई ऑप्शन आ रहा है तो कैसे जोड़ेंगे, ये दोनों अंक को आपको जोड़ना है। तो देखिए जोड़ते हैं, यहाँ दस बीस आपके पास है और छः सौ अस्सी है, तो दोनों को जोड़ देते हैं, जीरो आठ दो दस का जीरो बच गया एक, छः और एक हो गया सात, एक हो गया सत्रह सौ। तो यहाँ देखिए सत्रह सौ कहीं आपका है, आपके पास आंसर ये सत्रह सौ ऑलरेडी आ रहा है, इसलिए इसका मान क्या होगा, इसका मान आपका सत्रह सौ होगा, ये आपको जो दिया हुआ है। इस तरह से बच्चों ऑप्शन को देखेंगे और फाइंड आउट करेंगे। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया कि क्या किस तरह से इसको बनाएंगे। तो ये आपको समझना है, इसको गुना करना है और इसको गुना करना है, और गुना करने के बाद जितना होगा वो दोनों को जोड़ दीजिएगा, जो आपका आंसर आए वही आपका आंसर हो गया। इस तरह से क्वेश्चन को पूछा जाता है। अब देखते हैं क्या कहता है, तेईस और अड़तीस के बीच कितनी पूर्ण संख्याएं हैं, ये कैसे करेंगे। ये तो तेईस चौबीस पच्चीस आपको लिखना होगा, तो लिखते लिखते तो काफ़ी समय लग जाएगा ना, तो इसको लिखिए नहीं, एक ट्रिक को याद रखिए। क्या करेंगे, ये दोनों अंक में देखिए अड़तीस बड़ा है कि तेईस बड़ा है, तो अड़तीस बड़ा है, तो यहाँ पर आप अड़तीस लिख लीजिए और तेईस को नीचे लिख लीजिए, ट्वेंटी थ्री को नीचे लिख लीजिए आप इसको घटा दीजिए। क्या करेंगे, आठ में तीन गया कितना बच गया पाँच, तीन में दो गया कितना बचा एक, पंद्रह हुआ ना। तो पंद्रह जो संख्या आपका हो गया उसमें से एक घटा दीजिए, आपका चौदह आ जाएगा। आंसर कहाँ है, यही आपको कहा जा रहा है। उसके बाद आप कहेंगे और कैसे बनाएंगे, मान लिया जाए आपसे कहा जाए कि बाईस, बाईस और बाईस और पैंतालीस के बीच में कितनी पूर्ण संख्या है। अगर आपसे पूछा जाए कि बाईस और पैंतालीस के बीच में कितनी पूर्ण संख्या है तो आप क्या करेंगे, पैंतालीस को ऊपर लिखिए, बाईस को नीचे लिखिए और घटा दीजिए। पाँच में दो गया तीन, चार में दो गया कितना बचा दो। अब तेईस जो आ गया इसमें से एक घटा दीजिए तो क्या आपका आंसर आ जाएगा, बाईस आंसर आ जाएगा। बच्चों इस तरह आप ध्यान रखेंगे, परीक्षा में इस तरह से क्वेश्चन आपको पूछ सकता है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देख रहे बच्चों आपका क्वेश्चन क्या है, बारह नंबर क्वेश्चन है कि एक हज़ार का पूर्ववर्ती है, यानी एक हज़ार का पूर्ववर्ती संख्या, ये चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को चुनना है कि कौन सा ऑप्शन है उसको देखेंगे। तो पूर्ववर्ती का मतलब क्या होता है, जो भी संख्या दिया हो उसमें से एक आप घटा दीजिए। परवर्ती का मतलब होता है जो भी संख्या रहे एक को जोड़ देंगे और जो संख्या आवे वो परवर्ती संख्या होता है। तो आपको पूछा गया है, क्या पूछा है कि पूर्ववर्ती संख्या, तो एक को घटा देंगे तो एक हज़ार में एक घटाएंगे तो आपका क्या आ जाएगा नौ सौ निन्यानवे, यही आपका आंसर हो गया। बच्चों ध्यान रहे कि पूर्ववर्ती संख्या में एक को घटाया जाता है और परवर्ती संख्या में एक को जोड़ा जाता है, बात को याद रखिएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि दो गुना एक सौ पच्चीस गुना पचास इक्वल टू क्या होगा, यानी यदि तीनों अंकों को यदि हम गुना करते हैं तो ये आपका option A B C D number दिया है, तो कौन सा ऑप्शन आपके पास होगा इसको आपको जानना चाहिए। तो कैसे बनाएंगे इसको चलिए देखते हैं। पहले एक सौ पच्चीस गुना दो करेंगे तो एक सौ पच्चीस गुना दो करेंगे तो क्या होगा, पाँच दूनी दस का जीरो बच गया, एक दो दूनी चार और एक पाँच, दो एक दो हो गया, अब दो सौ पचास हो गया। अब क्या करेंगे, फिर इसको पचास से गुना कर देंगे और यदि पचास से इसको गुना करते हैं तो आपके पास ऑप्शन क्या आ जाएगा, बारह हज़ार पाँच सौ आपका ऑप्शन आएगा। इसको गुना करके देख सकते हैं आप। देखिए जीरो, फिर ये हो गया जीरो, फिर यहाँ हो गया जीरो, फिर इसको करेंगे जीरो होगा, पच्चीस पच्चीस के पाँच बच जाएगा दो, पाँच दूनी दस और दो कितना हो गया आपका बारह हो गया। देखिए आपके पास ऑप्शन आ गया बारह हज़ार पाँच सौ, जो कि हमने बारह हज़ार पाँच सौ को क्लिक किया है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देख रहे बच्चों आपके पास क्वेश्चन क्या है, चौदह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक सौ अड़सठ प्लस तीन सौ उनतीस बराबर तीन सौ उनतीस प्लस एक सौ अड़सठ में कौन सा गुण है। यानी ये जो आपके पास हिसाब जो दिखाई दे रहा है ये बना के दिया है, ये देखेंगे संवृत का गुण है या क्रम विनिमय का गुण है या साहचर्य का गुण है या बंटन का गुण है। ये चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को आपको चुनना है जो कि ये हिसाब में ये छिपा हुआ है। तो क्या बनाएंगे, संवृत का गुण तो ये नहीं है, क्रम विनिमय का गुण है क्योंकि यहाँ एक सौ अड़सठ है और तीन सौ उनतीस है, तो इसी संख्या को उलट दिया गया है। और यदि यही संख्या को उलट दिया जाता है तो उस संख्या को क्या कहते हैं, उस नियम को क्रम विनिमय नियम कहा जाता है। यह साहचर्य नियम नहीं है, यह बंटन नियम नहीं है और यह संवृत नियम नहीं है। तो आपका ऑप्शन बी नंबर सही होगा। ये आप प्रश्नावली दो पॉइंट चार यानी टू पॉइंट फोर का आपने अध्ययन किया, आपको अच्छी तरह बुक को दिखाई दे रहा होगा। आप भी अपना बुक को खोलेंगे प्रश्नावली 2.4, तो आप देखेंगे आपके पास एक से लेकर चौदह तक क्वेश्चन को पूछा गया है। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी subscribe कर लें और बेल आइकन को ऑन कर लें, और video को काफ़ी अच्छा लगे तो दोस्तों के भी शेयर करें और video को देखकर आप लाइक अवश्य करेंगे। और आज का क्लास यही समाप्त होता है और नेक्स्ट क्लास में इसका नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्द अपडेट करेंगे और आपके साथ लेकर आएंगे। तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। मेरे video को आप अंत तक देखें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video.